Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number five. और retailer buys a radio for rupees two hundred twenty five. तो एक रिटेलर जो है एक रेडियो खरीद खरीद लेता है टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में। अब कह रहा है कि his overhead expenses are rupees fifteen. तो उस घड़ी को, उस सॉरी उस रेडियो को घर लाने में या फिर कुछ भी मतलब जो भी लगा होगा ओवरहेड एक्सपेंसेस, मतलब कि खरीदने के बाद कुछ ऊपर से लगा हुआ एक्सपेंस है, ठीक है, मतलब रेडियो के, हो सकता है कि रेडियो के ऊपर से कुछ कवर लगाया हो या फिर कुछ कवर के लिए खरीदे हो या फिर कुछ भी मतलब कुछ ना कुछ तो जरूर यूज किया गया होगा, वो है रुपीज़ फिफ्टीन ओवरहेड एक्सपेंस, मतलब ऊपर से जो खर्च लग गया उस पर वो है rupees fifteen. If he sells the radio for rupees three hundred, यदि वो थ्री हंड्रेड में वो बेचता है उस रेडियो को, डिटरमाइन his profit percent, तब बताइए कि उसका जो Profit होगा वो कितना होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर रिटेलर का जो सीपी दिया हुआ है वो टू ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है, लेकिन इस सीपी का हम यूज करके Profit percent नहीं निकालेंगे, बल्कि यहाँ पर हमें ओवर ओवरहेड जो एक्सपेंसेस दिया हुआ है इसका भी इसमें एडिशन करना पड़ेगा। मीन्स यहाँ पर पहले लिख लेंगे, सिंस दिया हुआ है कि CP of CP of the radio, CP of the radio is equal to two hundred twenty five rupees, okay, and overhead expense क्या दिया हुआ है, and its overhead expense equal to है आपका फिफ्टीन रुपीज, ओके। तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा आपको, इफेक्टिव सीपी निकालना पड़ेगा। यहाँ पर एक टर्म है इफेक्टिव सीपी, वह सीपी जिसका यूज करके हम Profit percent निकालेंगे। इफेक्टिव सीपी, इफेक्टिव सीपी क्या होगा, जो भी सीपी दिया हुआ है उसमें हमें ओवरहेड एक्सपेंस को ऐड करना होगा। मीन्स 225 में ऐड कर देंगे 15, ये जो सीपी आएगी इसका यूज करेंगे हम Profit percent निकालने के लिए। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 225, 5 15 ऐड करेंगे 30 हो जाएगा, 30 40, मीन्स 200 हो जाएगा ये 40 रुपीज़। और एसपी तो पता ही आपको 300 यहाँ पर दिया हुआ है, तो Profit percent आराम से क्या कर सकते हैं आप, निकाल सकते हैं। सो, आराम से आप निकाल लीजिए profit percent. Profit percent is क्या हो जाएगा, एसपी माइनस सीपी। Profit के लिए होता है ना, Profit अपान सीपी, इस फ्रैक्शन में मल्टीप्लाई कर देते हैं हम हंड्रेड से, तो ये आ जाता है परसेंटेज में। तो एसपी माइनस सीपी क्या है, एसपी आपका है three hundred selling price minus CP आपने जो निकाला है इफेक्टिव, इफेक्टिव सीपी, यही यूज करेंगे, Whole upon CP कितना है, सीपी हमने जो निकाला है टू फोर्टी, वही यूज करेंगे। गलती से भी फिफ्टीन ऐड करना मत भूलिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, यहाँ पर यदि हम 300 में से 240 माइनस करते हैं तो 60 मिलेगा, 60 upon 240 multiplied by 100, यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल हो गया, सिक्स वन जा सिक्स टेन एंड सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर एंड टू टू जा फोर एंड टू फाइव जा टेन और यहाँ टू वन जा टू और टू फाइव जा टेन, मतलब कि फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, मीन्स यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो twenty five percent is the profit. ये आपका क्या है, आंसर है। Thank you so much for watching, bye.